युहन्ना रचित सुसमचार दूसरा अध्याय फिर तीसरे दिन गलील के काना में किसी का ब्याह था और इश्यू की माता भी वहीं थी और इश्यू और उसके चेले भी उस ब्याह में नेवते गए थे। जब दाखरस घट गया, तो इश्यू की माता ने उससे कहा कि उनके पास दाखरस नहीं रहा। इश्यू ने उससे कहा, हे महिला, मुझे तुझ से क्या काम, अभी मेरा समय नहीं आया। उसकी माता ने सेवकों से कहा, जो कुछ वह तुमसे कहे, वही करना। वहां यहूदियों के शुद्ध करने की रीती के अनुसार पत्थर के छह मटके धरे थे, जिन में दो दो तीन तीन मन समाता था। तो नहीं जानता था कि वह कहां से आया है, परंतु जिन सेवकों ने पानी निकाला था, वे जानते थे, तो भोज के प्रधान ने दूलहे को बुला कर उससे कहा, हर एक मनुष्य पहले अच्छा दाखरस देता है, और जब लोग पी कर छक जाते हैं, तब मध्यम देता है, पर उसके चेलों ने उस पर विश्वास किया, इसके बाद वह और उसकी माता और उसके भाई और उसके चेले कफरनहुं पो गए और वहां कुछ दिन रहे, यहुदियों का फसह का पर्ब निकट था, और येश्यू यरुशलेम को गया, और उसने मंदिर में बैल और भेड और क था दिये, और पीड़ों को उलट दिया, और कबूतर बेचने वालों से कहा, इन्हें यहां से ले जाओ, मेरे पिता के भवन को व्योपार का घर मत बनाओ, तब उसके चेलों को स्मरण आया की लिखा है, तेरे घर की धुन मुझे खा जाएगी, इस पर यहोदियों ने उसस कहा, तू जो यह करता है, तो हमें कौन सा चिन्ह दिखाता है, इशु ने उनको उत्तर दिया, कि इस मंदिर को ढढ़ा दो, और मैं उसे तीन दिन में खड़ा कर दूँगा, यहोदियों ने कहा, इस मंदिर के बनाने में छियालिस वर्ष लगे हैं, और क्या तू उसे तीन दिन में खड़ा कर देगा, परंतु उसने अपनी देहे के मंदिर के विशय में कहा था, सो जब वह मुर्दों में से जी उठा, तो उसके चेलों को स्मरण आया, कि उसने यह कहा था, और उन्होंने पवित्र शास्तर और उस वचन की, जो ईश्यु ने कहा था, प्रतीती की, जब वह यरुशले में फसह के समय पर्ब में था, तो बहुतों ने उन चिन्हों को जो वह दिखाता था, देखकर उसके नाम पर विश्वास किया, परंतु ईश्यु ने अपने आपको उनके भरोसे पर नहीं छोड़ा, क्योंकि वह सब को जानता था, और उसे प्रयोजन न जानता था, कि मनुष्य के विश्य में कोई गवाही दे, क्योंकि वह आप ही जानता था, कि मनुष्य के मन में क्या है,